दोस्तों पोलिवूड की ड्रीम गर्ल हेमा मालेनी ने खुलासा किया है कि उन्होंने अभिनेता धर्मेंदर से ही शादी क्यों की थी इसका कारण जानकर आप भी सोच में पढ़ जाएंगे कि धर्मेंदर जैसा शरीप सा दिखने वाला इंसान आखिर इतना गंदा काम कैसे कर सकता है लेकिन राज खोलने से पहले अगर आपको भी धर्मेंदर और हेमा मालेनी की जोड़ी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को कृपया लाइक और शेर जरूर कर दें आमतोर पर हमारे देश में क्वारी लड़कियों और क्वारे लड़कों की शादी का रिवाज है लेकिन बॉलिवड की हस्तियों ने इस टेंड को तोड़ने का भरसक प्रयास किया है फिल्म इंडस्टी में कई ऐसी अभिनेत्रिया हैं जिन्होंने शादी शुदा मर्दों को अपने जीवन शाथी के रूप में चुनना पसंद किया गुजरे जमाने से लेकर नए दोर तक कई एक्ट्रेसस हैं जिन्होंने समाज की परंपरा से अलग हटकर एक ट्रेंड सेट किया है जी हाँ हम यहाँ पर बात कर रहे हैं हेमा मालेनी और धर्मेंदर के बारे में लेकिन दोस्तों धर्मेंदर और हेमा मालेनी का वो राज खोलने से पहले आपको बता दें कि इन दोनों की लव इस्टोरी किसी फिल्मी प्रेम कहानी से कम नहीं है दोनों की उम्र के बीच 13 साल का फांसला है, यही नहीं हेमा से शादी करने के लिए धर्मेंदर ने अपना धर्म और नाम तक बदल लिया था, लेकिन यह सब इतना आसान नहीं था, फिल्मों में आने से पहले ही धर्मेंदर की शादी प्रकाश कोर से हो चुकी थी, दोनों के चार बच्चे सनी, बोबी, विजेता और अजीत हैं, फिल्म के शुटिंग के दोरान उनकी मुलाकात हेमा मालेनी से हुई, और साथ काम करते करते, दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठे, धर्मेंदर और हेमा मालेनी की शादी को 49 साल बीच चुके हैं, और दोनों की आज भी जबरदस्त लगती है, आज भी बसंती और वीरू की जोड़ी को देखने के लिए उनके चाहने वालों का सैलाब उमर जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि दोनों के लिए शादी करके हमेशा के लिए एक दूसरे का होना आसान नहीं था, सत्तर के दशक में हेमा को तीन-तीन सुपरिस्टार ने शादी के लिए प्रपोज किया था, उनकी शादी जितेंदर के साथ होनी थी, लेकिन आखिर में उन्होंने धर्मेंदर को जीवन साथी के रूप में चुना, आईए जानते हैं कैसे कंप्लीट हुई धर्मेंदर और हेमा मालेनी की लवी कुमार और हेमा मालेनी के अफेर की खबरों ने खूब सुर्खियां बटोरी, संजीव कुमार हेमा मालेनी से मन ही मन प्यार करते थे, लेकिन हेमा का नाम लगातार धर्मेंदर से जोड़ा जा रहा था, वहीं हेमा के घरवाले दोनों के रिष्टों को स्षिकार करने के जिसके बाद संजीव कुमार ने जितेंदर को हेमा के घर शादी का प्रस्ताव लेकर बेजा हेमा को समझाने पहुंचे जितेंदर का दिल उन पर आ गया संजीव को मना करने के बाद जितेंदर को लगा कि हेमा माले ने शायद उन्हें हां कह देगी उन्होंने भी हेमा को प्र और हेमा ने साथ में काफी अच्छा समय बिताया शुटिंग खत्म होने के बाद जितेंदर अपने माता पिता को लेकर हेमा के घर पहुंच गए दोनों के घर वाले बात ही कर रहे थे कि तबी धर्मेंदर का फोन आया उन्होंने हेमा पर गुसा निकालते हुए कहा कि वो फैंसला लेने से पहले उनसे मिले हेमा को परिशान देख जितेंदर ने सोचा कि कहीं वो अपना फैंसला बदल ना ले इसलिए उन्होंने उसी दिन मंदिर में शादी का फैंसला किया हेमा इस बारे में सोच ही रही थी कि जितेंदर की गर्डफ्रेंड शोभा का फोन आया बस फिर क्या था इस फोन के बाद जितेंदर से उनका रिष्टा खत्म हो गया जितेंदर ने अपनी गर्डफेंड शोभा से शादी कर ली अभी हेमा और धर्मेंदर की प्रेम कहानी अधूरी थी महीं हेमा के पिता को ये रिष्टा बिल्कुल मंजूर नहीं था धर्मेंदर का शादी सुधा होना उनके रिष्टे की बाधा बन रहा था दोनों अब खुलकर मेडिया के सामने अपने रिष्टे को कबूलने लगे थे महीं धर्मेंदर अपनी पतनी प्रकाश कोर के बारे में कभी कोई बात नहीं करते थे हेमा से शादी से पहले ही धर्मेंदर के चार बच्चे थे प्रकाश कोर धर्मेंदर को तलाक देने को तैयार नहीं थी आखिर कार हेमा और धर्मेंदर ने वो फैंसला लिया जो वो कभी नहीं लेना चाहते थे दोनों ने इसलाम धर्म कबूल कर शादी करने का फैंसला किया फिर दोनों ने चुपचाप निकाह कर लिया हालांकि बाद में धर्मेंद्र ने इससे इंकार किया था तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या धर्मेंद्र का अपनी पतनी प्रकाश कोर को छोड़कर हेमा मालिनी से शादी करना सही था हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद